Hello friends, welcome to my YouTube channel jobs in mining. इस चैनल में हम आपको नए नए Mining जॉब्स, नए नए Mining इंफॉर्मेशन के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ नए Mining जॉब्स जो आई है Singareni collieries company limited SCCL से। तो दोस्तों इसमें जो vacancy आई है Mining ग्रेजुएट ट्रेनी MGT और junior mining engineer trainee JMET के लिए vacancy आ गई है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे कंप्लीट डिटेल्स MGT और JMET, इसके साथ साथ और भी जो vacancy आई है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल जानेंगे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे ये सभी Mining फ्रेंड्स को, Mining कम्युनिटी को फ़ायदा मिल सके। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें और बेल आइकन को दबा दें। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, JMET से जो vacancy आई है, JMET और MGT के लिए जो vacancy आई है, इसके साथ साथ कौन कौन सी vacancy आई है वो देखते हैं। तो दोस्तों जो vacancy आई है Singareni collieries company limited SCCL से, तो पहला जो vacancy आई है mining graduate trainee E two grade के लिए आई है, एग्जीक्यूटिव कैडर में आई है। दूसरी जो है under manager E two grade में आई है। तीसरी जो vacancy आई है junior account officer E one grade में आई है। जो नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर में जो है एन सी डब्ल्यू ए के अंडर में जो आता है उसमें जो vacancy आई है जूनियर असिस्टेंट ग्रेड टू के लिए आई है। दूसरी जो junior mining engineer trainee J M E T के लिए vacancy आई है ग्रेड सी के लिए। असिस्टेंट फोरमैन ट्रेनी मैकेनिकल के लिए आई है ग्रेड सी के लिए। Assistant foreman trainee electrical T S and grade C के लिए vacancy आई है। फिटर ट्रेनी के लिए vacancy आई है कैटेगरी वन के लिए। इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग कैटेगरी वन के लिए vacancy आई है और welder training welder training category one के लिए आई vacancy है, जिसमें दोस्तों MGT और JMET mining के लिए सुनहरा अवसर है, ये vacancy आई है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ये जो vacancy आई है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल है। तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपको वेबसाइट पे जाना होगा S C C L mines dot com में। इसमें साथ साथ दोस्तों आपका उसमें इंटरनल में जाना होगा। इंटरनल में जाने के बाद जो सबसे लास्ट वाली जो दिख रही है दोस्तों, लास्ट वाली जो दिख रही है internal circular number C R P oblique personnel oblique R oblique दो हज़ार चौबीस two seventy six dated चौदह मार्च दो हज़ार चौबीस, click here to view and apply. जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये जो है वेबसाइट का पेज खुल जाएगा। Circular number C R P personnel R दो हज़ार चौबीस दो सौ छिहत्तर डेटेड चौदह तीन दो हज़ार चौबीस। इसमें जो दोस्तों इसमें तीन चीज़ दिया हुआ है, कॉपी ऑफ सर्कुलर दिया हुआ, अप्लाई ऑनलाइन ऑनलाइन दिया हुआ और रीप्रिंट एप्लीकेशन दिया हुआ है। तो सबसे पहले दोस्तों इसका कंप्लीट डिटेल देखते हैं इंटरनल सर्कुलर। तो सबसे पहले दोस्तों सिंगरेनी कॉलेज कंपनी लिमिटेड जो एक गवर्नमेंट कंपनी है, इसका हेड ऑफिस जो है दोस्तों भद्राद्री कोथागुड़म डिस्ट्रिक्ट में कोथागुड़म कॉलेज में है, तेलंगाना स्टेट में। इसमें जो vacancy आई है ये 14 मार्च 2024 को आई है। ये इंटरनल vacancy आई है ऑल माइंस और डिपार्टमेंट को जो ये कॉल कर रहा है। Filling of vacancy of executive oblique non executive cadre post through internal candidate के लिए। तो ये vacancy आई है इंटरनल कैंडिडेट के लिए आई है। इसमें Mining ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए 22 vacancy आई है जो एग्जीक्यूटिव कैडर में है। एग्जीक्यूटिव कैडर में अंडर मैनेजर जो ई टू ग्रेड के लिए है टोटल 20 vacancy आई है। तीसरी जो vacancy है junior account officer E one grade के लिए एग्जीक्यूटिव कैडर में इसमें छः vacancy आई है। Non executive cadre N C A W A के अंडर में जो है जूनियर असिस्टेंट ग्रेड टू के लिए 360 vacancy आई है। Junior mining engineer trainee J M E T के लिए दोस्तों 100 vacancy आई है। असिस्टेंट फोरमैन ट्रेनिंग मैकेनिकल के लिए 10 vacancy आई है। असिस्टेंट फोरमैन ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल के लिए दोस्तों 25 vacancy आई है। फिटर ट्रेनिंग के लिए दोस्तों 123 vacancy आई है। इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग के लिए कैटेगरी वन के लिए 133 vacancy आई है और वेल्डर ट्रेनिंग के लिए टोटल 14 vacancy आई है। तो कुल मिला के देखा जाए दोस्तों Mining के लिए mining graduate trainee E two grade के लिए 22 vacancy आई है और junior mining engineer trainee J M E T के लिए टोटल 100 vacancy आई है। तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपको to enable the internal qualified and eligible candidate to apply for the post, this circular issued enclosing herewith detail of post and eligibility condition. तो ये दो है जो है कंप्लीट इंटरनल सर्कुलर है, इसको आप जो है देख सकते हैं। इसका अगर ये जो है सर्कुलर जो है मैं आपके यूट्यूब चैनल के चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपका head of mines of mine department जो है ये वाइड पब्लिसिटी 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 करेगा। और दोस्तों इसको अप्लाई ऑनलाइन करना है 20 मार्च 2024 12 बजे पाँच से लेके 30 मार्च 2024 5 बजे शाम तक। ये इसको जो है सर जो वेबसाइट है S C C L mines dot com slash internal में। और दोस्तों हार्ड कॉपी भी आपको सबमिट करना है, साथ ही साथ xerox copy of all relevant certificate जो है ये आपको पोस्ट करना है through head of the department proper channel में। इसको पहुंचने के लिए दोस्तों कहाँ पहुंचना है तो general manager personnel welfare and RC Kothagudem 12 अप्रैल 2024 तक जो है आपको पहुंचना चाहिए। इसका मतलब है दोस्तों 20 मार्च 2024 से लेकर 30 मार्च 2024 तक जो है आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ जो हार्ड कॉपी जो है ये 12 अप्रैल 2024 तक पहुंच जाना चाहिए। डिटेल्स देखते हैं। Commencement of submission of online application जो है website opening date and time जो है बारह बारह बज के बारह बजे दोपहर से में 20 मार्च 2024 से स्टार्ट है दोस्तों। वेबसाइट क्लोजिंग जो है date of submission and online application दोस्तों ये जो है 30 मार्च 2024 5 बजे है। Last date for receiving hard copy application at unit level जो है ये 4 अप्रैल 2024 5 बजे तक है। Last date to forward hard copy of application along with enclosure and assessment report to area GM office जो है ये 8 अप्रैल 2024 5 बजे तक है और last date of submission of application to corporate office from area जो है ये 12 अप्रैल 2024 5 बजे तक है। तो दोस्तों हेड ऑफ माइंस या डिपार्टमेंट जो है while forwarding the application are requested to ensure proper scrutiny of application and the particular furnished by the candidate and due care is to be taken that service particular education qualification experience mode of study etc shall meet the circular guideline. The eligible candidate are only to be forwarded along with the certificate document to the concerned area GM who will arrange the forward the same to the consultate the application of the area to GM Personal Welfare RC Kothagudem before 12 अप्रैल दो हज़ार। तो दोस्तों ये जो है यूनिट लेवल पे पहले स्क्रूटनी होगा, उसके बाद दोस्तों एलिजिबल कैंडिडेट को जो है ये एलिजिबल कैंडिडेट का जो है एप्लीकेशन जो है फॉरवर्ड किया जाएगा कंसर्न एरिया जीएम में। कोई भी एज बार इसमें दोस्तों नहीं है। साथ ही साथ दोस्तों the concerned head of mines and department shall follow the guideline issued from time, time, time to time regarding the no objection certificate in respect of internal candidate who are in possession of requisite qualification obtained while in service before forwarding hard copy of online application. तो दोस्तों NOC जो है ये कंपनी आपको देगी। Application received after due date will be summarized summarily rejected. तो दोस्तों आपको जो है आपको जो है ये विद इन जो है लास्ट डेट के पहले जो है ये आपको रीच हो जाना चाहिए। तो दोस्तों जो SCCL से जो vacancy है इसके बारे में डिटेल पोस्ट और डिटेल टर्म एंड कंडीशन वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहला दोस्तों दोस्तों Mining ग्रेजुएट ट्रेनिंग MGT के लिए ई टू ग्रेड है, जिसका बेसिक जो है फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ है। टोटल vacancy बाईस है, बीस और दो, जिसमें से एक vacancy जो है अनरिजर्व है और बीसीडी के लिए एक है। इक्कीस vacancy जो है लोकल है, इसमें से उन्नीस प्लस दो vacancy जो है का डिटेल इस तरह का दिया हुआ है। इसके लिए दोस्तों आपको BE बीटेक होना चाहिए, mining study in regular mode या ए एम आई Mining होना चाहिए और equivalent with minimum three year service in any capacity in N C W A या ग्रेड कैटेगरी या पीस रेटेड। तो आपका तीन साल का एक्सपीरियंस, तीन साल का सर्विस और साथ ही साथ BE बीटेक Mining होना चाहिए। जो दोस्तों candidate who acquire the above qualification while in service after due approval of the competent authority shall only be considered. तो दोस्तों आपका जो है कंपनी से अप्रूवल होना चाहिए, वही कंसिडर किया जाएगा। दूसरा दोस्तों अंडर मैनेजर या ई टू ग्रेड के लिए दोस्तों इसमें दोस्तों holder of mine second class mine manager certificate coal में होना चाहिए आपका। साथ ही साथ working as a head overman, overman या माइन सर्वेयर, साथ ही साथ पाँच साल का पाँच साल और मोर जो है सर्विस इन ए वन या ए या बी ग्रेड जो होना चाहिए या सुपरवाइजरी ग्रेड में E one E two grade में होना चाहिए। इसके लिए दोस्तों अंडर मैनेजर का ये पोस्ट आई है। उसके साथ साथ diploma होना चाहिए, diploma holders overman with five year in grade B as a senior mine Sirdar और overman for fulfilment of five year service stipulated are also eligible. Next जो vacancy है जूनियर अकाउंट ऑफिसर, उसके लिए दोस्तों कॉमर्स ग्रेजुएट होना चाहिए, पाँच साल का सर्विस होना चाहिए। चौथी जो vacancy आई है जूनियर असिस्टेंट बेसिक जो है इसका तैंतालीस हज़ार सात सौ पचहत्तर रुपया पचपन पैसा है। इसके लिए दोस्तों bachelor degree in any discipline from recognise university and six month certificate और diploma और degree course in computer application या information technology from the institute recognized by government from those who have not studied computer information technology as one of the subject in the bachelor degree. Next जो vacancy आई है दोस्तों जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, junior mining engineer training JMET के लिए T S and grade C के लिए इसका है। आपका बेसिक इसमें सैंतालीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये पच्चीस पैसा पर मंथ मिलेगा। टोटल vacancy जो है एक सौ है। अनरिजर्व के लिए पाँच vacancy है, ओसी के लिए तीन, बीसीए के लिए एक और एससी के लिए एक है। लोकल जो है 95 vacancy है, जिसमें ओसी के लिए 43, बीसीए के लिए छः, बीसीबी के लिए दस, बीसीसी के लिए एक, बीसीडी के लिए सात, बीसीई के लिए चार, एससी के लिए चौदह, एसटी के लिए दस vacancy आई है। इसके लिए दोस्तों आपका जो education qualification diploma in mining engineering any regular made from any state in board of technical education approved by A I C T E ये होना चाहिए, diploma in Mining होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों candidate who acquired the above qualification while in service without obtaining NOC are not eligible for the post. तो दोस्तों आपका जो है ड्यूरिंग सर्विस जो है आपका एनओसी लेके अगर आपने सर्टिफिकेट को एक्वायर किया है तो एलिजिबल है। ड्यूरिंग सर्विस अगर आपने जो एनओसी लेकर अगर आप अप्लाई एक्वायर नहीं किए हैं सर्विस तो ये इनएलिजिबल कहलाया जाएगा। नेक्स्ट जो vacancy है असिस्टेंट फोरमैन ट्रेनिंग के लिए दोस्तों मैकेनिकल के लिए इसमें degree diploma in मैकेनिकल या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग होना चाहिए इन रेगुलर मोड में। नेक्स्ट जो vacancy है असिस्टेंट फोरमैन ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल के लिए इसमें diploma in electrical and electronics engineering D E study in regular mode होना चाहिए, अप्रूव्ड जो है ए आई सी टी से अप्रूव्ड इंस्टीट्यूशन होना चाहिए। नेक्स्ट जो vacancy आई है फीटर ट्रेनिंग कैटेगरी वन के लिए, इसके लिए पंद्रह सौ दो rupees sixty six per day का बेसिक मिलेगा। साथ ही साथ टोटल vacancy जो इसमें वन ट्वेंटी थ्री है। इसके लिए दोस्तों एसएससी जो है पास होना चाहिए and N T C national trade certificate I T I in fitter trade जो है ये होना चाहिए।
नेक्स्ट जो vacancy है इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग, इसमें कैटेगरी वन के लिए दोस्तों इसमें टोटल vacancy 133 है। इसमें बेसिक जो है पंद्रह सौ दो पॉइंट छियासठ रुपीज़ पर डे है। इसके लिए दोस्तों एसएससी पास होना चाहिए, साथ ही साथ national trade certificate ITI in electrician trade होना चाहिए और holder of national apprentice certificate in electrician trade issued by National Council of Vocational Training. Next जो vacancy आया है वेल्डर ट्रेनिंग कैटेगरी वन के लिए SSC with national trade certificate ITI welder trade and holder of national apprentice certificate in welder trade issued by National Council of Vocational Training होना चाहिए। इसके लिए दोस्तों टोटल vacancy जो है चौदह vacancy है, अनरिजर्व इसमें नील है। तो दोस्तों शेड्यूल जो है इसका ऑलरेडी मैंने बता दिया था। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपका वेबसाइट SCCL का वेबसाइट में जाना है, S C C L mines dot com internal, वहाँ पे जो है अप्लाई ऑनलाइन में आपको क्लिक करना, उसको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद दोस्तों प्रिंटेड फॉर्म जो है प्रिंट कर लेना है ऑनलाइन एप्लीकेशन, और प्रिंटेड फॉर्म जो है duly sign by the candidate and enclosing the copy of certificate submitted to the concern manager या HOD of the mining department to send to the general manager personnel welfare and RC through proper channel so as to reach on viewer बारह चार दो हज़ार चौबीस। इसके लिए दोस्तों बाकी सभी सर्टिफिकेट, ये जो बाकी सभी जो है सर्टिफिकेट और ये जो है इंक्लोजर दिया हुआ है ये आपको इंक्लूज लगाना है। रिजर्वेशन का दोस्तों non combine local and non local दोस्तों पाँच परसेंट है और लोकल नाइन्टी फाइव परसेंट का रिजर्वेशन है as per the SCCL board of directive. Method of selection दोस्तों रिटन टेस्ट होगा, इसमें 85 परसेंट मार्क्स होगा, साथ ही साथ असेसमेंट रिपोर्ट जो है वो 15 परसेंट मार्क्स होगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है दोस्तों ये वो एग्जीक्यूटिव कैडर में ओसी के लिए 40 परसेंट और एनसीडब्ल्यूए के लिए 30 परसेंट होगा। बीसी कैंडिडेट के लिए दोस्तों एग्जीक्यूटिव कैडर में 35 परसेंट मार्क्स होगा और एनसीडब्ल्यूए के लिए थर्टी ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है। एस सी एस टी के लिए दोस्तों एग्जीक्यूटिव कैडर में ट्वेंटी फाइव परसेंट मार्क्स है और एनसीडब्ल्यूए के लिए पंद्रह परसेंट मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है। रिटन टेस्ट दो, दोस्तों ओ एम आर बेस्ड होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, इंग्लिश में होगा, इसमें फोर ऑप्शन रहेगा जिसमें से एक जो है आपका सही रहेगा। अब टू कॉल लेटर नंबर दोस्तों बबल करना है, रॉन्ग बबली और कॉल लेटर नंबर और क्वेश्चन पेपर सीरीज ओ एम आर जो है इनवैलिड हो जाएगा। Candidate have to pay utmost attention while filling the call letter number and question paper series.
तो दोस्तों एनेक्सर वन में स्कूल स्टडी सर्टिफिकेट ये दिया हुआ है, ये इसको आपको नेक्स्ट करना है। दूसरा इस सर्टिफिकेट ऑफ रेसिडेंस जो है ये एनेक्सर टू में दिया है, इसको आपको सबमिट करना है। एनेक्सर थ्री में दोस्तों assessment report for the post of ये दिया हुआ है, इसको जो है हेड या ऑफिशियल सील जो है ये आपको फिल करेगा। तो दोस्तों ये था SCCL में MGT और JMET के लिए vacancy के लिए कंप्लीट डिटेल। अगले वीडियो में नए Mining इन्फॉर्मेशन नए वीडियो लेके आएंगे। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।